Hi friends, welcome to Sumer Academy. Friends, हम लोग TGT PGT का जो प्रीवियस Questions देख रहे हैं, आज हम लोग नेक्स्ट चीज़ देखते हैं उसमें, और आज हम लोग चैप्टर देखेंगे ब्रायोफाइटा से, ठीक है। चलिए देखते हैं, उसके क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं जो पीछे के एग्जाम्स में पूछे गए हैं क्वेश्चंस, ठीक है। आइए देखिए, पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। विशालतम ब्रायोफाइट है कौन सा? The biggest bryophyte is which one? Riccia, Dawsonia, Anthoceros and Marchantia. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डाउसोनिया, ठीक है। फ्रेंड्स, डाउसोनिया एक क्या है, एक बिगेस्ट ब्रायोफाइट है, ठीक है, दुनिया का सबसे विशालतम ब्रायोफाइट है। और इसकी जो हाइट होती है, अगर हम इसकी हाइट की बात करें तो इसकी हाइट कम से कम सत्तर सेंटीमीटर, ठीक है, तक होती है, कम से कम नहीं मैक्सिमम सत्तर सेंटीमीटर तक। और अधिकांश ब्रायोफाइट क्या होते हैं, जानते हैं कि आप छोटे साइज़ के होते हैं, ठीक है, लेकिन ये सत्तर सेंटीमीटर तक भी होता है डाउसोनिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुकोशिकीय तिरछे पटयुक्त मूलाभास पाए जाते हैं, यानी multicellular rhizoids with oblique septa are found in which? Anthoceros, Funaria, Riccia, Marchantia. TGT 2010 का एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फ्यूनेरिया, ठीक है। फ्यूनेरिया फ्रेंड्स क्या है, ये मल्टी सेलुलर जो ऑब्लिक ऑब्लिक सेप्टा होते हैं, यानी तिरछे जो पटयुक्त मूलाभास होते हैं, राइजोइड्स होते हैं, वो पाए जाते हैं फ्यूनेरिया में, ठीक है। और जो राइजोइड्स आप जानते हैं क्या होता है, ये एक रूट लाइक स्ट्रक्चर होता है, है ना, ये आपको पता है। जो क्या करते हैं, वो जो एक ग्राउंड के अंदर जो है क्या करते हैं, उसको मजबूती प्रदान करते हैं। और क्या करते हैं, मेस्ट और मेन इनका फंक्शन क्या होता है कि ये खनिज तथा जल को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, अवशोषित करते हैं मिनरल्स और वाटर को, ठीक है। प्लांट्स में मेन तो जो सपोर्ट होता है वो रूट का होता है, लेकिन राइजोइड्स का ये ऑब्जर्वेशन होता है मेन वर्क। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन एक लिंगाश्रयी जाति है? Means which of the following is dioecious species बताना है। तो क्या है? R crystallina, R glauca, R Pathan कोलिनेंस कोलिन्सिस, आर हिमालयेंसिस। तो इसका राइट आंसर बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स क्या, option number D, R himalayensis. ये क्या है, आर हिमालयेंसिस एक, एक, एक लिंगाश्रयी जाति है, ठीक है। और इसमें नर तथा मादा जननांग क्या होते हैं, अलग अलग थैलस पर ग्रो करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं। ब्रायोफाइट्स को शैवाल से पृथक किया जा सकता है क्योंकि, क्यों पृथक कर सकते हैं? ये थैलस के आकार के होते हैं, किससे अलग करना है? शैवाल से, ठीक है, Algae से इसको हम अलग कर सकते हैं, वो बता रहा है। इनमें संवहन ऊतक नहीं पाई जाती है। और क्या है, थर्ड ऑप्शन है कि इनमें आर्किगोनिया के बाहर बंद कोशिकाएं, है ना, पाई जाती हैं और इनमें क्लोरोप्लास्ट होता है। इंग्लिश में देख लीजिए इसके ऑप्शंस क्या क्या हैं। Have a one thylakoid, sorry thalloid form, have no conducting tissues, possesses archegonia with outer sterile cells and contain chloroplast. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी, इनमें आर्किगोनिया के बाहर क्या होती हैं? बंद कोशिकाएं, यानी possesses archegonia with outer sterile cells. ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, शैवाल ब्रायोफाइटा को हम शैवाल से पृथक इसी बेस पर कर सकते हैं क्योंकि इनमें जो आर्किगोनिया के जो बाहर स्टेराइल सेल्स होती है, ठीक है, और आर्किगोनिया क्या होती है? ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक है, मादा जनन अंग होती है। और शैवालों में जो जनन अंगों के बाहर क्या होती है? बंद खोल नहीं होती है, ठीक है, यानी स्टेराइल सेल्स नहीं होती, जबकि इसमें होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रायोफाइटा में बीजाणुद्भिद अवस्था यानी स्पोरोफिटिक स्टेज कब होती है? हमेशा हैप्लॉइड होती है, हमेशा डिप्लॉयड होती है, अधिकतर डिप्लॉयड पर कभी कभी हैप्लॉइड, ट्रिप्लॉइड। इसका ऑप्शन आप इंग्लिश में भी देख लीजिए, always haploid, always diploid, mainly diploid and sometimes haploid and triploid. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हमेशा डिप्लॉयड होते हैं, ठीक है, ऑलवेज डिप्लॉयड होती है। कौन? ब्रायोफाइटा में जो स्पोरोफिटिक अवस्था है ना। और जो गैमेटोफिटिक अवस्था होती है ये क्या होती है? हैप्लॉयड अवस्था होती है, जिसकी जो लास्ट सेल होती है वो गैमेट होती है, और जो हैप्लॉयड गैमेट्स के मिलने से जो जाइगोट बनता है जो क्या होती है? डिप्लॉयड स्टेज होती है, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि डिप्लॉयड स्टेज की जो यानी बीजाणुद्भिद की जो फर्स्ट सेल होती है वो क्या होती है? ये आपकी गैमेट भी होती है। और ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अच्छा, पादप जगत के उभयचर means amphibians of the plant kingdom, आपको पता है ये क्या होते हैं? ब्रायोफाइट्स होते हैं, ठीक है, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, तो क्या होते हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रायोफाइट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ब्रायोफाइट्स इस नाम से भी जाने जाते हैं, किस नाम से? संवहन क्रिप्टोगैम्स, फेनरोगैम्स, पादप जगत के उभयचर, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चंस का थोड़ा फॉर्मेट बस चेंज हो गया है, क्वेश्चन इसके पहले वाला ही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आप बता सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? Option number C, amphibians of the plant kingdom, हम ब्रायोफाइट्स को भी बोलते हैं, इस नाम से भी जानते हैं। चलिए देखिए ये 2013 में क्वेश्चन पूछा हुआ टीजीटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रायोफाइट्स हैं जलीय, स्थलीय, उभयचर, ये भी देखिए 2009 में राइट आंसर इसका उभयचर हो जाएगा, ठीक है।
और अच्छा एक चीज़ आप बताइए कि कमेंट बॉक्स में टाइप करिए कि इसको उभयचर क्यों बोलते हैं, आप बताइएगा। अभी मैं ऊपर इसको लास्ट में बताऊंगा कि उभयचर क्यों को बोलते हैं। चलिए अच्छा जानते हैं क्या है एक्चुअली क्या होता है ब्रायोफाइट्स, ये इनको ये पौधे जो होते हैं ये जीवन चक्र पूरा करने के लिए क्या करते हैं, जल और स्थल यानी वाटर एंड, अ, अ, क्या स्थल यानी लैंड का दोनों का इस्तेमाल करते हैं, एक्वेटिक एंड टेरेस्ट्रियल दोनों तरह की ये लाइफ सर्वाइव करते हैं अपनी लाइफ को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। इसलिए इनको हम amphibians of the plant kingdom बोलते हैं। जैसे एनिमल में किसको खासतौर से एम्फीबिया वर्ग में किसको रखते हैं, मेंढक, राना टिग्रिना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस पौधे के बीजाणु चतुष्क में बीजाणुओं की व्यवस्था समद्विपार्श्वीय होती है, यानी Riccia personii, Marchantia palmata, Pellia epiphylla, Anthoceros laevis बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Riccia personii, ठीक है। रिक्सिया पर्सोनाई के जो स्पोर टेट्राड में क्या होती है, जो बीजाणुओं की व्यवस्था जो होती है वो क्या होती है, आइसोबायलेटरल यानी समद्विपार्श्वीय होती है, ठीक है, जो कि क्या है एक ही समय पर यानी साइमल्टेनियसली विभाजन से बनते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रिक्सिया और मार्केंसिया पौधे किस समूह में आते हैं, ब्रायोफाइटा में, टेरिडोफाइटा में, जिम्नोस्पर्म में, एंजियोस्पर्म में, बॉटनी पीजीटी 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो किस समूह में आते हैं रिक्सिया और मार्केंसिया, तो ये आते हैं ब्रायोफाइटा में, ठीक है। और गैमेटोफिटिक जो प्रवस्था होती है वो क्या होती है, अधिक सुस्पष्ट होती है, मीन्स वेल डेवलप्ड होती है, लंबे समय तक लॉन्ग लास्टिंग होती है, दीर्घकालीन यानी होती है, ठीक है, और ग्रीन होती है। और जबकि जो बीजाणुद्भिद यानी स्पोरोफिटिक जो अवस्था है वो पूर्ण रूप से क्या होती है, युग्मकोद्भिद होती है, पराश्रित एवं अल्पजीवी होते हैं, मीन्स कम समय के लिए होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस पौधों के समूह में मुख्यतया अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है, in which of the group plants alternation of the generation is mainly found in, विषाणु में, जीवाणु में, सैक में, ब्रायोफाइट्स में। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन ये बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, ब्रायोफाइट्स में, क्योंकि हम ब्रायोफाइटा पढ़ रहे हैं तो इससे भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। अब अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन फ्रेंड्स क्या होता है, जो लाइफ साइकिल में दो वेल डेवलप्ड जब स्टेजेस आती हैं, स्पष्ट प्रावस्थाएं जब आती हैं, तो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है। और जो क्या होते हैं, दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को शो करते हैं, और मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर में दोनों, दोनों जो स्टेज होती हैं वो बिल्कुल अलग-अलग होती है, भिन्न होती है, ठीक है। इनमें से एक पीढ़ी जो है जिसे हम क्या गैमेटोफिटिक स्टेज कहते हैं, यानी कि एन नंबर होता है क्रोमोसोम्स अगुणित होते हैं, तथा इनमें से जो दूसरा गैमेट्स का निर्माण, और इसमें गैमेट्स का निर्माण होता है। और क्या होते हैं, जब गैमेट आपस में फ्यूजन करते हैं तो टू ए नंबर जाइगोट का निर्माण होता है, और इसकी जो दूसरी पीढ़ी होती है वो क्या होती है, स्पोरोफिटिक जनरेशन कहलाती है, ठीक है। तो इस प्रकार क्या होते हैं, ब्रायोफाइट अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन प्रदर्शित करते हैं। चलिए नेक्स्ट, निम्न में से किसमें मुख्यतः परिदंत सॉरी परिमुख दांत पाए जाते हैं? देखिए, in which of the following peristome teeth are mainly found in peristome, liverwort में, हॉर्नवोर्ट में, मॉसेस में, ऑल ऑफ these. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर सी, मॉसेस में, ठीक है। परिदंत जो होते हैं ये मॉसेस में ही पाए जाते हैं। और ये क्या करते हैं, इसमें होता क्या है कि जो स्पोर्स होते हैं इनके विसर्जन, यानी जब ये मीन्स एक्सकैटर्ड मीन्स फैलते हैं, जब मीन्स बिखरते हैं, बिखरने में इनकी सहायता करते हैं। कौन? ये जो परिदंत जो होते हैं, ये आप इसको आ, क्या बोलते हैं, पेरिस्टोम टीथ जो होती है स्पोर्स को फैलने में, ठीक है। और फ्यूनेरिया में जो होता है, जो परिदंत जो होते हैं, परिमुख दंत, वो आर्थोडोंट्स प्रकार के होते हैं, ठीक है। और फ्यूनेरिया की जो संपुटिका में परिदंत परिमुख दांत की संख्या क्या होती है, बत्तीस होती है, सोलह सोलह के पेयर में होते हैं कतारों में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए आ गया क्वेश्चन भी। फ्यूनेरिया के संपुटिका में परिमुख दांतों की संख्या कितनी है, तो मैंने बता दिया कितने, बत्तीस तो टोटल होते हैं, लेकिन सोलह सोलह के पेयर में होते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। दांतों की संख्या पूछ रहा है, जब पेयर पूछता कितने जोड़ों में या युग में होते हैं तब हम सोलह लगाते हैं, लेकिन संख्या पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बत्तीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in Funaria the peristome teeth are orthodontous type, nematodontous type, amphidontus type and none of these. देखिए ऊपर अभी मैंने बताया था कि कैसे होते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, तो मैंने बताया कि क्या होते हैं, आर्थोडोंटस टाइप, ठीक है, आर्थोडोंटस टाइप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हम्म प्रोफेसर एस आर कश्यप कवक विज्ञानी है, ब्रायो विज्ञानी यानी बायोलॉजिस्ट हैं, पैलियोबॉटनिस्ट हैं और एल्गोलॉजिस्ट हैं। बताइए तो क्या हो जाएगा, दो हज़ार अठारह यूपीएससी एलटी ग्रेड में क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर बी, ब्रायोलॉजिस्ट हैं। कौन, एस आर कश्यप, ठीक है। चलिए इनको फादर ऑफ इंडियन बायोलॉजी भी कहा जाता है और इनका जन्म जो है इंडिया में ही पंजाब के एरिया में हुआ था, ठीक है, अठारह सौ बयासी में, ठीक है, अठारह सौ बयासी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय बायोलॉजी का पिता किसको समझा जाता है, S R Kashyap, Ram Udar, P N Mehra, K C Mehta. तो आंसर पता है एस आर कश्यप को समझा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए, निम्न में से कौन एक जली जाती है? Riccia gangetica, Riccia discolor, Riccia bouillardieri and Riccia fluitans, billardieri and Riccia fluitans. बताइए, देखिए कितनी बार क्वेश्चन पूछा हुआ, तेरह में, दस में, पाँच में, पीजीटी दस में, कई बार पूछा गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Riccia fluitans, ठीक है। और ये क्या मिलता है? पॉन्ड्स और लेक में जो है फ्लोट करते हुए ये मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्या है? सर्वाधिक ह्रासित युग्मकोदित अवस्था होती है, यानी कि highly degenerated gametophytic stage is seen in किसमें पाया देखा जाता है? ब्रायोफाइटा में, टेरिडोफाइटा में, जिम्नोस्पर्म में, एंजियोस्पर्म में। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एंजियोस्पर्म में ज़्यादा अवस्था ये देखी जाती है, ठीक है, सर्वाधिक ह्रासित युग्मकोदित अवस्था, ठीक है। और जबकि इसके अपोजिट में अगर हम देखेंगे तो ब्रायोफाइटम क्या होता है? गैमेटोफिटिक जो होती है वो क्या मेन प्लांट होता है, ठीक है। और यह अवस्था क्या होती है? मीन्स फ्री होती है, ग्रीन और ब्रांच और लॉन्ग लास्टिक होती है ये अवस्था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्यूनेरिया में गोपक का निर्माण होता है। गोपक, गोपक समझते हैं? देखिए क्या है, कैलिप्ट्रा है ना, फ्यूनेरिया में पुंधानी द्वारा, स्तंभिका द्वारा, संपुटिका द्वारा, स्थिधानी द्वारा, एंथेरिडियम द्वारा, कॉल्यूमेला, कैप्सूल, आर्चिगोनियम। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आर्चिगोनियम में, ठीक है। एक्चुअली फ्यूनेरियम फ्रेंड्स जब आफ्टर फर्टिलाइजेशन क्या होता है, स्पोरोफिटिक है ना, स्पोरोफाइट्स होते हैं, युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है स्पोरोफाइट्स का, और जिसे हम क्या बोलते हैं, स्पोरोगोनियम बोलते हैं। अब नई जब ये न्यू स्टेज में होता है तो इसके ऊपर क्या होता है, एक, एक लेयर होता है, आवरण होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, कैलिप्ट्रा यानी गोपक कहते हैं, ठीक है। चलिए, और इसका निर्माण कहाँ होता है, स्त्रीधानी के वेंटर भाग में होता है, जो हैप्लॉयड स्टेज होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फ्यूनेरिया का कौन सा भाग अगुणित है? गोपक, प्रच्छद, स्तंभिका, वलय, यानी कैलिप्ट्रा, ऑपरक्यूलम, कॉल्यूमेला, एन्युलस। तो फ्यूनेरिया का भाग होता है कौन सा अगुणित यानी हैप्लॉयड कौन सा होता है? ऑप्शन नंबर ए कैलिप्ट्रा, अभी ऊपर हम लोग पढ़े हैं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, ये लास्ट क्वेश्चन था आज का, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, इसके बाद फिर आपको और भी क्वेश्चंस का कलेक्शन मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। कंटेंट पसंद आया तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you.